हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद और आज हम लोग बेहतरीन बात करने वाले हैं कि कक्षा 12 में टॉप कैसे करें गणित में। 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना हो या फिर 90 प्लस मार्क्स लाना हो, ये वीडियो आपके लिए रामबाण इलाज साबित होने वाला है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अल्ट्रा प्रो मैक्स तरीके से मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ आपको सारी चीज़ें ए टू जेड हर एक चीज़ बताई जाएगी। इस तरीके का वीडियो आपने बिल्कुल भी नहीं देखा होगा। खासकर आप लोग जानते हैं डेडिकेटेड होके मैथ पर इस तरीके का वीडियो नहीं मिलने वाला है कि मैथ की आखिर तैयारी कैसे और किस तरीके से करें बाकी के बचे हुए 4 से 5 महीनों के अंदर, ताकि आपके 90 प्लस मार्क्स बहुत आसानी से आ जाएं और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस हो। भैया हाँ, अंदर कॉन्फिडेंस रहे कि यार मैं कर सकता हूँ। ये सब कुछ जानने के लिए मिलेगा इस वीडियो के अंदर। आपको शुरू से लेके आखिरी तक वीडियो में बने रहना है और वीडियो को अभी से कर देना है लाइक, क्योंकि मैं ऊपर ऊपर बात नहीं करने वाला हूं। मैं बात करूंगा हर एक चैप्टर की, दोनों किताबों की और पूरे सिलेबस की कि किस तरह से बचे हुए समय में आप ज़्यादा से ज़्यादा गेन कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स अपने बढ़ा सकते हैं। हर एक चीज़ पर डिटेल बात होगी, तो बने रहिएगा। लेकिन उससे पहले ये दोहा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैथ है खूबसूरती इसी में। मैथ अन्य सब्जेक्ट से अलग क्यों है, इसको अलग बनाता है इसका तरीका, क्योंकि करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात ते शिल्पे परत निशान। इसका सीधा सीधा अर्थ है आपका कि अगर अभ्यास करोगे तो जो मूर्ख है, जड़मत यानी मूर्ख, सुजान हो जाता है, बुद्धिमान हो हो जाता है। जैसे आपने पढ़ रखा है रसरी आवत जात ते शिल्पे परत निशान, आपने देखा है, आपने ये बहुत अच्छी तरीके से पता है, आपके बड़े बुजुर्ग बताते हैं, आपके टीचर भी बताते हैं कि अगर हम अभ्यास करते हैं, आपने देखा है कि कुएं पर जो होता है कोमल रस्सी, एक प्यारी सी पतली कोमल रस्सी भी निशान डाल देती है उस कठोर पत्थर के ऊपर, क्योंकि उस पत्थर पर बार बार एक ही बार रस्सी जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे खींचती है और उस कोमल प्यारी रस्सी से उस कठोर पत्थर पर भी बहुत ही भयानक तरीके से निशान पड़ जाते हैं। आप कुएं की मोड़े पर जाके देख सकते हैं, ये चीज़ आपको पता है, आपके बड़े बुजुर्ग, आपके टीचर, हर कोई ये चीज़ बताता है। तो करत करत अभ्यास के मैथ में और कुछ नहीं चाहिए। आप मेरे हर एक वीडियो में यही सुनते हैं कि प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, प्रैक्टिस करो भैया, नोट्स बनाओ और कुछ नहीं, यही एक मेन फंडा है, प्रैक्टिस एंड रेगुलर स्टडी। तो करत करत अभ्यास के जड़ मत होत सुजान। भैया जो महामूर्ख इंसान होगा जड़ मत महामूर्ख इंसान भी सुजान हो जाता है, बुद्धिमान हो जाता है, क्योंकि रसरी आवत जात तय सिल पे परत निशान। अगर हम एक रस्सी की बात कर लें तो वो कुएं में बने पत्थर को वहां पर निशान डाल देती है। मैं तुम लोगों को एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दे, देता हूं, तुम लोग ये फील कर पाओगे, ये अंदर से महसूस कर पाओगे जब तुम लोग किसी रास्ते पे जाते हो। मान लो घर से स्कूल की बात कर लूं, घर से स्कूल में जो पढ़ने वाला रास्ता होगा ना, याद करो, अभी अभी आंखें बंद करो, अभी के अभी अपनी आंखें बंद करो और सोचो आपको कितने ब्रेकर याद आ रहे हैं, कितने गड्ढे याद आ रहे हैं। आपको पता रहता है कि मुझे कहाँ पर साइकिल मोड़नी है, मुझे कहाँ पर गाड़ी मोड़नी है। याद कर लो, उस स्कूल से आप घर से स्कूल तक के रास्ते में जितने ब्रेकर होते हैं, जितने गड्ढे होते हैं, खड्डे होते हैं, सब आपको याद हो जाता है। क्यों ऐसा? क्योंकि उसी एक रास्ते पर बार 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 आप साइकिल चला रहे हो, बार बार पैदल आ रहे हो, बार बार आप साइकिल से आते हो, बार बार बाइक से आते हो, उसी एक रास्ते पे। तो बताओ मेरे प्यारो, मेरे यारो, जब आपको रास्ता तैयार हो जाता है तो ये तो एक छोटा सा सब्जेक्ट है, एक छोटा सा मैथ है। अब मैं बात करता हूं आप लोगों की, ये तो हो गई सीधा सा आपका एक मंत्रा, और इससे बड़ा मंत्रा, इससे बड़ा जप, इससे बड़ा तप आपको बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। रेगुलर स्टडी प्लस प्रैक्टिस। अब हम बात करते हैं एक एक पॉइंट की। जैसे मैंने आपसे कहा कि इस वीडियो लेक्चर में ए टू जेड बात होगी, आपकी दोनों किताबों की बात होगी, तेरह के तेरह चैप्टर्स की बात होगी। बिल्कुल मैं निचोड़ के बताने वाला हूं किस तरीके से तैयारी करनी है आपको, किस तरीके से बेस्ट टाइम टेबल आप गणित के लिए बनाइए कि इसके अलावा और आपको कहीं पर भटकने की जरूरत ना पड़े। तो ए टू जेड बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा कैटेगरी बता देता हूँ कि आप लोग कहाँ पर आते हैं, अपने आप को देख लीजिएगा। देखिए मैथ में तीन तरह के स्टूडेंट होते हैं, बिल्कुल भी जिन्हें बिल्कुल नहीं पसंद है, बिल्कुल एकदम नफरत है, बिल्कुल ऐसा लगता है कि यार क्यों ये सब्जेक्ट मिल गया, क्यों ये दे दिया। पहली बात तो अगर आपने कक्षा 10 के बाद कक्षा 11 और 12 में गणित ली है और आपको गणित से नफरत हो गई है तो इसका मतलब आपने गलती कर दी बहुत बड़ी, आपको गणित नहीं लेनी थी। कक्षा 11 और 12 की गणित आपको आगे बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित नहीं होगी। तो बिल्कुल नहीं पसंद, एकदम नफरत है स्टूडेंट्स को, तो फिर आपने गलती कर दी है आपने गणित लेके। तो अब क्या करेंगे, इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। ठीक ठीक बन, बनता है कर लेते हैं। तो ये ऐसे स्टूडेंट ज़्यादातर होते हैं कि भैया हाँ बन रहा है और हम लोग सत्तर से अस्सी के बीच में लाई करते हैं। अब मेन बात ये बनती है कि जो साठ सत्तर अस्सी के बीच में लाई कर रहे हैं सौ में से, इनको पंचानवे प्लस कैसे बनाए, यहाँ पर बात है। और भैया जिन्हें मोहब्बत है, आशिकी है, प्यार है, इश्क है, जुनूनी हैं, दीवाने हैं, पागलों की तरह करते हैं, उनकी तो भाई बल्ले बल्ले है, पेपर में बिल्कुल फाड़ के आओगे, इतना मुझे पता है, क्योंकि मेरे स्टूडेंट हो, बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हो, बढ़िया तरीके से मैथ लगा रहे हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया तरीके से ऑल द बेस्ट है, अच्छे से करके आओगे। लेकिन जिनको बिल्कुल भी कुछ नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा कि सर करें तो क्या करें, बुरे फंस गए, कहाँ पर मैं हमने ध्यान नहीं दिया, गलती हो गई हमसे, अब हम क्या करें, हमें मैथ लेनी थी, हमें थोड़ा बहुत अच्छा लगता है मैथ में, लेकिन अब बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा कि आखिर करें तो करें क्या, जाएं तो जाएं कहाँ, किस बारे में बात करें, कुछ समझ में नहीं आता है। दो किताबें हैं, तेरह चैप्टर हैं, बहुत बड़ी दिक्कत हो रही है सर, क्या समझ में नहीं आता। हर एक चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। एक तो ऐसे स्टूडेंट बिल्कुल बने रहें ठीक ठीक, जिनको आता है भैया साठ सत्तर अस्सी इस इस कैटेगरी में, उनको नब्बे पंचानवे प्लस लाने की गारंटी है। और जिनको मोहब्बत है भैया, मैं आपसे कहता हूँ यारो प्यारो, सौ में सौ फोड़ना है अगर तरीके से काम कर लिए तो। तुम लोगों को जिनको मोहब्बत है ना, प्यार है मैथ से, वो तो सौ में सौ बिल्कुल लेके चलो, सौ में सौ फोड़ने का बिल्कुल मन बना के चलो, तब बात बनती है। और ये काम जितना आप सोचो उतना आसान भी है और उतना ही कठिन है। बस देखिए मैं आपसे क्या कहता हूँ, सिर्फ एक है, जिनको मोहब्बत है उनके लिए भी मैं बता दूं, रेगुलर स्टडी एंड प्रैक्टिस ही सबसे बड़ा मंत्रा है। और एक एक चीज़ पर हम लोग यहाँ पर बात करते चलते हैं कि चैप्टर वाइज, किताब वाइज। सबसे पहली बात किताब वाइज और चैप्टर वाइज हम लोग बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको अब यहाँ से आगे पढ़ाई करते जाना है, क्योंकि आपका सितंबर शुरू हो गया। सितंबर के बाद अगर हम बात कर लें, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी, चार महीने, कुल मिलाकर चार से पाँच महीने आपके पास रह गए हैं। इसमें हर एक तरीके से हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आपको यूटिलाइजेशन करना है पूरे समय का अच्छी तरीके से, क्योंकि आपके पास बाकी के चार सब्जेक्ट और रह जाते हैं और सिर्फ आप मैथ पर फोकस नहीं करेंगे, आप बाकी के चारों सब्जेक्ट पर भी फोकस करेंगे। लेकिन ये चूंकि गणित के लिए स्पेशल वीडियो है तो हम लोग इसी पर बात करने वाले हैं। तो जैसा आपको पता है कक्षा बारह गणित में हमारे पास दो किताबें हैं, बुक वन एंड बुक टू। और उसमें भी आपको अच्छी तरीके से पता है कि पहली किताब में हमारे पास छः चैप्टर हैं और दूसरी किताब में हमारे पास सात चैप्टर हैं। और एक आइडिया के तौर पे आप ये भी कह सकते हैं कि जो बुक टू के जो चैप्टर हैं वो स्लाइटली स्टूडेंट को थोड़े डिफिकल्ट लग सकते हैं और बुक वन के जो चैप्टर हैं थोड़े बुक टू की अपेक्षा थोड़े से आपको सरल लगते हैं, ये कह सकते हैं आप। ठीक है, अब हम सबसे पहले हम बुक वन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपने देख लिया कि भाई छः और सात मिला के इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, छः और सात को जोड़ेंगे तो कितना होता है, ग्यारह नहीं होता, तेरह होता है, ठीक है ना। हाँ भाई अच्छी बात है, ग्यारह मत कह देना, ठीक है। हाँ चलिए मजाक को साइड में रखते हैं और हम लोग पहले बुक वन की बात कर लेते हैं कि बुक वन में जो आपके पास छः चैप्टर हैं उनको किस तरीके से कम से कम समय में यूटिलाइज करना है, बढ़िया तरीके से तैयारी हो जाए। तो सबसे पहले अगर हम बात कर लें चैप्टर नंबर एक की, भाई चैप्टर नंबर एक बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है, कहते हैं कि सर थ्योरी थ्योरी है, दिक्कत आ रही है। लेकिन मैं आपको बता दूं, देखो चैप्टर नंबर एक में है कुछ नहीं है, आप बात करें तो पहली बात सिर्फ पांच एक्सरसाइज हैं प्रश्नावली one, one point one, one point two, one point three, one point four and one point five मिला के। और उसमें भी अगर मैं बात कर लूँ तो यूपी और एमपी में बहुत सारा पोर्शन कट गया है। यूपी वालों की बात कर लूँ, पहले यूपी एमपी की बात कर लेते हैं फिर सबकी बात कर लेते हैं। तो यूपी और एमपी की अगर मैं बात करूँ तो यूपी वालों को सिर्फ one point one and one point two पढ़ना है बस। और इससे रिलेटेड जो कुछ भी विविध में दिया होगा, ध्यान रखना, इससे 1.1 एंड 1.2 से रिलेटेड जो कुछ भी विविध मिसलिनियस में है वो भी पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। संबंध के प्रकार और फलन के प्रकार आपके विविध प्रश्नावली में भी दिए हुए हैं तो उनको भी पढ़ना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और चैप्टर नंबर टू में, चैप्टर नंबर टू में अगर हम बात करें तो यूपी और एमपी वालों को शायद 2.1 ही पढ़ना है, यूपी वालों को तो 2.1 ही पढ़ना है। तो यूपी वाले अगर मैं बात करूँ ना, यूपी बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं वो इन दोनों ही चैप्टर को मैं बता रहा हूँ ना, इन दोनों ही चैप्टर को मात्र एक दिन में कंप्लीट कर सकता है, क्योंकि यारो प्यारो कुछ नहीं है इस चैप्टर में। पहली बात तो ये इस चैप्टर से घबराना छोड़ दो, चैप्टर वन से आप लोग घबराना छोड़ दीजिए, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ी बात चैप्टर एक की पता है क्या है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा थ्योरी है और आप लोग यहाँ पर मेहनत नहीं करना चाहते। आप लोग चाहते हैं ओरल ओरल समझ लें बस। देखो मैथ आपसे तभी बनेगी जब आप प्रैक्टिस करोगे, ये आप अपने दिमाग में छाप लो, नहीं तो आप मैथ में कुछ नहीं कर सकते हो। मैथ का शुरुआत में ही बता दिया था कि करत करत अभ्यास के जड़ मत हो सुजान। अगर आप अभ्यास करोगे ना तो बात बनेगी मैथ में, वरना अदरवाइज आप छोड़ दो, कितने भी वीडियो देख लो कुछ नहीं होने वाला है। तो अभी से कमर कस लो, किस तरीके से करना है इस पर हम लोग बात कर लेते हैं। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि चैप्टर नंबर वन और टू, भाई अगर आप बैठो ना, देखो चैप्टर नंबर वन और टू को एक दिन में पूरा पूरा तैयार कर सकते हैं आसानी से। इसके अलावा जिनका कटा नहीं है, मतलब कोई भी पोर्शन नहीं कटा है, जिन्हें चैप्टर नंबर एक और दो पूरा पूरा तैयार करना है, उनको मैं बता दूं तीन दिन में, तीन दिन में आप बैठिए, बस आप अपने मन में सोच लीजिए कि मेरे को तीन दिन में चैप्टर नंबर एक और दो पूरा कंप्लीट करके दिखाना है, खत्म बात। जिनका पूरा आना है उनके बारे में बात कर रहे हैं, और जिनको कट के आना है वो एक दिन में खत्म कर सकते हैं आसानी से। मैं आपको बताता हूं कैसे। देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो वाली प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कक्षा बारह गणित के लिए जो मैंने बना रखा है, उसमें चैप्टर नंबर एक के लिए मात्र ढाई घंटे का वीडियो बनाया है, पूरा पूरा कवर है, उसके बाहर आपको कुछ नहीं मिलने वाला, मात्र ढाई घंटे का वीडियो है। और चैप्टर नंबर टू की अगर मैं बात कर लूँ तो मात्र आधे घंटे का वीडियो है, समझ रहे ना, मात्र आधे घंटे का वीडियो बना रखा है। तो ये दोनों मिला के कितना हो गया, तीन घंटे, थ्री आवर की बात हो रही है बस। अब 24 घंटे में तीन घंटे आप पढ़ रहे हैं सिर्फ चैप्टर नंबर वन और टू। आइडिया लगा रहे हैं आप किस तरीके से। और अगर मैं बात करूं चैप्टर नंबर वन में, ये तो हो गई मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की बात, वहीं पर मैं कंप्लीट चैप्टर की बात करूँ तो मात्र आठ घंटे का वीडियो दिया है। हाँ, आठ घंटे आप लगातार पढ़ाई नहीं कर सकते तो इसको तोड़ के करेंगे, तोड़ के ही करेंगे। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ आपसे कि कंप्लीट तरीके से कैसे कर सकते हैं चैप्टर को। चैप्टर नंबर वन और टू से घबराना पूरी तरीके से छोड़ दो, बहुत आसान है। मेन बात यह है जो मैं हर वीडियो में कहता हूं कि नोट्स बनाओ और प्रैक्टिस करो, नोट्स बनाओ और प्रैक्टिस करो, यही एक तरीका है। तो चैप्टर नंबर एक के लिए मैं यही कहूंगा कि बहुत ही प्यारे तरीके से जो मेरे वीडियो बनाए गए हैं उसमें पूरा पहले कॉन्सेप्ट समझो अच्छी तरीके से। अगर आप अच्छी तरीके से कॉन्सेप्ट समझेंगे ना तो कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चैप्टर नंबर एक में मैं गारंटी दे सकता हूं कि जिस तरीके से मैंने बताया है चैप्टर नंबर एक के लिए मजा आ जाएगा, हर एक तरीके से एक एक पॉइंट समझ में आएगा। अगर बस आप थोड़ा सा धैर्य रख के पूरा वीडियो एक एक मेरी बात वहां सुनते हैं, अच्छी तरीके से करते हैं, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी किसी भी तरीके से, मैं बता रहा हूं आपको। और चैप्टर नंबर एक और दो के लिए मात्र तीन घंटे का अगर हम बात करें तो मात्र तीन घंटे के आप देंगे ना तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन से वहां से आपको पूरा कवर हो जाएगा। मैं आपको बताता हूं कैसे कर लो। मात्र तीन घंटे का ये वीडियो देख लो, इसके बाद अगर आप पूरा कोर्स देखते हैं ना, मतलब चैप्टर एक्सरसाइज 1.1 एंड 1.2 लगाते हैं, आपको और ज़्यादा मजा आएगा। मैं बता रहा हूं आपको, आपको और ज़्यादा मजा आएगा यहाँ से 1.1 एंड 1.2 लगाने में, अगर आप मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन वाले मेरे वीडियो देख लेते हैं तो। तो बात समझ गए, चैप्टर नंबर एक और चैप्टर नंबर दो तो कुछ नहीं है, आप एक दिन में आसानी से कवर कर सकते हैं, मैं बता रहा हूं आसानी से हो जाएगा। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं चैप्टर नंबर तीन और चार के लिए। देखिए तीन और जो चार है ना एक साथ लेके चलिए। चैप्टर नंबर तीन आव्यूह, चैप्टर नंबर चार सारणिक, एक एक साथ लेके चलिए। हाँ थोड़े से बड़े चैप्टर हैं लेकिन इनको भी आप आसानी से कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आपको पूरा पूरा आना है, कुछ भी नहीं कटा है। जब पूरा पूरा आना है, जिसका कटा है वो आप देख सकते हैं अपने सिलेबस के हिसाब से जाइए, जिनका नहीं कटा है वो पूरा पूरा तैयार करने वाले हैं। तो चैप्टर नंबर तीन और चार थोड़े से बड़े चैप्टर हैं, बढ़िया। अब यहाँ पर भी मेन बात वही है कि कॉन्सेप्ट आपको बढ़िया तरीके से तैयार होना चाहिए। और आप एक बात अच्छी तरीके से जानते हैं, मैंने कभी भी आपको फॉर्मूले रटने के लिए नहीं कहे होंगे, कभी भी। मैं हमेशा यही कहता हूं कि फॉर्मूले रटे नहीं जाते हैं, हर वीडियो में सुन लीजिएगा, फॉर्मूले याद हो जाते हैं। जैसे आप सड़क को याद नहीं करते हैं, स्कूल से घर से स्कूल तक और स्कूल से घर तक जाने वाली, आपको पता है कितने ब्रेकर हैं, कितने गड्ढे हैं, सब कुछ आप याद नहीं करते हैं, याद हो जाते हैं। उसी प्रकार फॉर्मूले याद करने नहीं पड़ते, याद हो जाते हैं। कैसे होते हैं, अब उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी बनेगी, आपको नोट्स बनाने होंगे, आपको फेयर में बढ़िया, फेयर का मतलब ये नहीं कि आप वो जो फेयर कॉपी दो सौ रुपये की नहीं, आप पचास रुपये का रफ रजिस्टर आता है उसमें फेयर कॉपी बनाते हैं तो, तो भी बढ़िया तरीके से चल जाता है। तो चैप्टर नंबर तीन और चार को बढ़िया तरीके से देखिए, अच्छी तरीके से कॉन्सेप्ट तैयार कीजिए। कितना टाइम लेते हैं ये आपके ऊपर। देखिए हमारे पास अभी भी पाँच महीने हैं, आप आसानी से काम कर सकते हैं, पूरा कोर्स है। चैप्टर नंबर तीन और चार के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो भी हैं, वहां पर जाके देखिए, उसको मजे कीजिए, वहां से आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा।
और आप कितना समय लेते हैं ये आपके ऊपर है। आप सात दिन लीजिए, दस दिन लीजिए या पंद्रह दिन लीजिए, पंद्रह दिन से ज़्यादा नहीं लगने वाला। मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप बीस दिन ले सकते हैं, बीस दिन से ऊपर मत जाइए चैप्टर नंबर तीन और चार के लिए। मैंने बीस दिन बहुत ज़्यादा बोल दिया है, पंद्रह दिन ही काफ़ी रहेंगे चैप्टर नंबर तीन और चार। अब वहाँ पर भी मैं कहता हूँ कि अब आप सोचेंगे सर बाकी सब्जेक्ट कैसे तैयार करें, तो बाकी सब्जेक्ट की भी यही स्ट्रेटजी रखिए, यही योजना रखिए। लेकिन मेन बात यह है, अभी हम गणित की बात कर रहे हैं ना, तो देखिए जैसे हमने मान लिया अधिकतम आप बीस दिन लीजिए, ठीक है। अब इसमें गणित को आप अगर दिन का तीन घंटे भी नहीं दे रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं। गणित को आपको कम से कम तीन घंटे तो देना ही देना है। तीन घंटे कैसे? तीन घंटे लगा के भैया मेरे, पढ़ के नहीं, गणित पढ़ी नहीं जाती है, गणित लगाई जाती है, प्रैक्टिस की जाती है। तो डेली का कम से कम तीन घंटे तो आप गणित के साथ मोहब्बत कीजिए ही कीजिए। और अगर मैं आपके मोस्ट इंपोर्टेंट वाले वीडियो की बात कर लूँ ना, तो चैप्टर नंबर तीन के लिए तीन घंटे उन्नीस मिनट का वीडियो डाल रखा है और चैप्टर नंबर चार के लिए पाँच घंटे सत्रह मिनट का वीडियो डाल रखा है। तो आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि आठ साढ़े आठ घंटे का वीडियो हो रहा है कुल मिलाकर, ठीक है, लगभग लगभग साढ़े आठ घंटे का मोस्ट इंपोर्टेंट वाला पोर्शन है। अब इसको आप तीन उसमें हिस्सों में बांट लीजिए, तीन हिस्सों में बांट सकते हैं आप। एक काम कर सकते हैं, दो घंटे इस तरीके से बांट लीजिए कि तीन घंटे ले लीजिए, तीन घंटे ले लीजिए और ढाई घंटे ले लीजिए, ठीक है ना, ढाई घंटे ले लीजिए। तो ये आपका निपट गया। मतलब अगर हम बात करें तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन वाले वीडियो को आप तीन से चार दिन में आसानी से कर सकते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट वाला जो सेक्शन है ना, उसमें आप ज़रूर से ज़रूर विजिट कीजिए, उसको उस प्लेलिस्ट को आप अच्छी तरीके से कर लेंगे ना तो बहुत मज़ा आएगा, मैं गारंटी देता हूँ। तो चैप्टर नंबर तीन और चार के लिए, चैप्टर नंबर तीन और चार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस दिन लगाएंगे, आसानी से हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब बात कर लेते हैं कक्षा बारह गणित का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन कैलकुलस के बारे में, कलन के बारे में। अब बात कर लेते हैं उस सेक्शन की जो कि आपको हाईएस्ट मार्क्स देके जाता है, कलन यानी कि कैलकुलस। अब इसमें सबसे पहली बात यह है कि मैं आपको बता देता हूं कि स्टूडेंट की पसंद क्या होती है, उन्हें क्या ज़्यादा अच्छा लगता है। पहली बात तो अगर आप गणित पढ़ रहे हैं तो गणित में हर एक सेक्शन के साथ आपको मोहब्बत होनी चाहिए, हर एक सेक्शन। ये बात नहीं कि सिर्फ चेहरा देखा और बस बात पसंद आ गई, दिमाग नहीं देखा, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। मेन बात वही होती है कि हर एक सेक्शन आपको यहाँ पर खूबसूरत लगना चाहिए। चैप्टर नंबर यहाँ पर बात कर लें तो चैप्टर नंबर पाँच से नौ तक आपका कैलकुलस होता है। मेनली अगर हम बात करते हैं तो आपको सिलेबस में कहीं कहीं बताया जाता है कि चवालीस नंबर का ये आपका सेक्शन होता है, लेकिन ऊपर नीचे हम लोग यहाँ पर मान के रहते हैं और यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ये सेक्शन है। सबसे ज़्यादा जो अगर कवर करता है मार्क्स वो यही सेक्शन कवर करता है और बहुत ही अच्छी तरीके से स्टूडेंट को इस चीज़ को सीखना चाहिए कैलकुलस को, क्योंकि कैलकुलस आपका आगे जाके जब आप हायर स्टडी करते हैं वहाँ पर भी कैलकुलस बहुत ज़्यादा आता है। तो यहाँ हम बात कर लेते हैं कि आपको सिंपल सिंपल क्या है। देखो अगर मैं बात करूँ बहुत ही ज़्यादा निक पिकिंग करके कि बहुत ही ज़्यादा आपको करना है चैप्टर यहाँ पर कि कौन से आपके सरल जो चैप्टर हैं कौन कौन से रहने वाले। तो मैं आपको बता दूं जो आप जल्दी कर सकते हैं वो है चैप्टर नंबर पाँच, छः और आठ। चैप्टर नंबर आठ तो मान लो एक दिन का है यार, एक दिन में आप चैप्टर नंबर आठ आसानी से निपटा सकते हैं। चैप्टर नंबर पाँच की भी बात कर लो तो ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर नंबर पाँच में आप पाँच दिन लीजिए और चैप्टर नंबर छः में दस दिन, बस, इससे ज़्यादा नहीं। ये आपके कैलकुलस के अंतर्गत बहुत ही ज़्यादा सरल और आसान लगने वाले कॉन्सेप्ट हैं चैप्टर नंबर छः में। हाँ, आप कह सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे कि सर चैप्टर नंबर छः मेरे लिए कठिन हो रहा है, तो मैं आपको बता दूँ कि चैप्टर नंबर छः में है कुछ नहीं। चैप्टर नंबर छः में छः टॉपिक हैं अलग अलग, मेन बात यह है। और उसमें भी मैं आपको बता रहा हूँ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आपका one six point one point नहीं six point three and six point five जो है वो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनको आप अच्छी तरीके से कर लीजिएगा हर बात पे, ठीक है। तो चैप्टर नंबर पाँच जो है अवकलन, अवकलन में भैया मेरे पचास वीडियो मैंने दिए, ऐसा कोई नहीं करता है, आपको बता दूं। और उस पर कुछ ज़्यादा आप लोगों का ठीक है, जो भी उसकी मैं बात नहीं करूँगा रिस्पॉन्स की, लेकिन ठीक है। अवकलन पर मैं बहुत ज़्यादा फोकस किया, आप लोगों को मैं बताता हूं। तो अवकलन ये वाला टॉपिक, अवकलन के अनुप्रयोग और समाकलन के अनुप्रयोग, आप इनको मात्र पाँच या आप देख रहे हैं ना सोलह दिन हो रहे हैं, आप इनको ज़्यादा से ज़्यादा बीस दिन में अगर आप कवर करेंगे तो आसानी से हो जाएंगे, कोई दिक्कत। और मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ एनसीईआरटी की, बस मैं आपको बता रहा हूँ, आपको कहीं पर भी भटकने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ इतना कर लीजिए ना कि जो मेरे एनसीईआरटी वाले वीडियो हैं, एनसीईआरटी वाले वीडियो और प्लस जो इम्पोर्टेंट सेक्शन में जो वीडियो है, बस उतना कर लेंगे आप, मैं गारंटी दे सकता हूँ आप पंचानवे प्लस आसानी से फोड़ के आएंगे। अन्यथा आप कभी भी ये मत कहिएगा कि सर से पढ़ लो, मुझसे, मुकुंद सर से, XPclasses से कभी पढ़ लो, ये मत कहिएगा। मैं आपसे कह रहा हूं आप अनसब्सक्राइब कर देना, इतनी बड़ी बात मैं कह रहा हूं। आप वीडियो बिल्कुल भी मत देखना, आप बस इतना कर लो, जो एनसीईआरटी है, जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो उतना तैयार कर लो, आप पंचानवे प्लस फोड़ के आओगे। साल भर अगर आप मेरे साथ तैयारी करते तो कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो चैप्टर नंबर पाँच, छः और आठ, ये ऐसा चैप्टर नंबर आठ तो यार एक दिन में कर लोगे, लगाना देखना। चैप्टर नंबर आठ एक दिन में ना कर पाओ तो बताना, एक दिन में एक संडे उठाना। एक दिन का मतलब ये नहीं कि स्कूल भी जा रहा है, फिर कोचिंग भी कर रहे हैं, फिर खाना भी है, फिर टीवी भी देखना, फिर नेटफ्लिक्स भी देखना, ये भी देखना, वो सब नहीं, फिर पबजी भी खेलना नहीं। संडे कुछ नहीं करना, सब कुछ बंद, कहीं कुछ नहीं जाना। बारह चौदह घंटे आपके पास हैं, आपको तैयारी करना, एक दिन में आप इसको फिनिश कर पाएंगे, गारंटी है। पूरा कॉन्सेप्ट उठा के देखना, मजा ना जाए तो गारंटी बता रहा हूँ। इंपॉर्टेंट वाला सेक्शन देख लेना और इसका जो एनसीईआरटी वाला पोर्शन डाला एक दिन में कवर होगा। इसी प्रकार ये आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन की, चैप्टर नंबर सात और चैप्टर नंबर नौ। भैया मेरे प्यारो यारो यारो, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इसमें आपको सबसे ज़्यादा टाइम देना है, सबसे ज़्यादा चैप्टर नंबर सात और चैप्टर नंबर नौ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
मैं आपसे कह रहा हूँ यहाँ से चवालीस नंबर बनते हैं ना, तो चवालीस नंबर में आधा सेक्शन तो सात और नौ ही कवर कर जाएगा, आधा से ज़्यादा, समझ रहे हो। आधा सेक्शन ये कवर करता है, उसमें भी आधा सेक्शन जो होता है सात और नौ कवर करता है, क्योंकि यहाँ से आपके हर तरीके से सवाल बनते हैं, लॉन्ग भी यहीं से आपके बनते हैं। तो चैप्टर नंबर सात और नौ दोनों को मिला के आप पूरा एक महीना दीजिए, बहुत प्यार से। मैं आपसे कह रहा हूँ, जैसे आप अपने क्रश को मनाने के लिए कुछ भी करते हो ना, उसी प्रकार इन दो चैप्टर्स को मनाने के लिए कुछ भी करो। मैं कह रहा हूँ एक महीने से अगर आप ज़्यादा समय देना चाहते हो, एक महीने से बहुत ही प्यार, और ऐसा नहीं एक ही सवाल को चार चार बार रिवीजन करो, चार चार बार लगाओ और उससे रिलेटेड सवालों को लगाओ हर तरीके से। चैप्टर नंबर सात और नौ पूरा कोर्स अपलोडेड है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन वाले वीडियो अपलोडेड हैं, हर तरीके की पूरी चीज़ है, पूरी सुविधा आपको है, बस करके आओ। देखो चैप्टर नंबर सात और नौ में आप प्रण कर लो मुझे अच्छी तरीके से, ऐसे कि अगर कोई टीचर भी बैठ जाए ना तो उसको मैं सिखा दूं कि नहीं भैया ऐसे नहीं, ऐसे करोगे तो यूं आएगा, यूं, समझ लो इस बात को। और जो मैंने तरीके बताए हैं उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है किसी भी प्रकार की, आप बढ़िया तरीके से लगाइएगा, मजा आएगा, इतनी तो गारंटी मैं लेता ही हूँ। तो आज से ही प्रण कर लो कि चैप्टर नंबर सात और नौ में मुझे एक महीने का समय देना है। मुझे एक महीने के अंदर चैप्टर नंबर सात और नौ हर तरीके से, और ऐसे नहीं पढ़ के नहीं, कैसे कैसे नोट्स बना के, बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करके, बढ़िया तरीके से नोट्स बना के, बेहतरीन लाजवाब ultra pro max ultimate legend वाले बनाने करना, मस्त बढ़िया तरीके से तैयार कर लेना। तो मैंने आपको बता दिया, मतलब कैलकुलस को आप डेढ़ महीने के अंदर, यहाँ पर आप सोलह दिन ले रहे हैं, एक महीने इसको कवर कर रहे हैं, मात्र डेढ़ महीने के अंदर आसानी से आप कवर कर सकते हैं। और देखो वहाँ पर मैंने चैप्टर नंबर तीन और चार के लिए आपको पंद्रह दिन दिए, और चैप्टर नंबर एक और दो को मिला के आप पाँच दिन या फिर तीन चार दिन वहाँ पर ले सकते हो। तो अभी आप दो महीने और पंद्रह दिन के आसपास ले लेते हैं, ढाई महीने ले लेते हैं। ढाई महीने के अंदर आपने नौ चैप्टर कवर कर लिए। अगर आप हर हर दिन मात्र तीन घंटे पढ़ाई कर रहे हैं ना मैथ के लिए, मैथ के लिए तीन घंटे चाहिए ही चाहिए यार, तीन घंटे से कम नहीं। अब तीन घंटे कैसे, देखो मैं बता रहा हूँ, आप एक घंटे सुबह पढ़ लो और दो घंटे बाद में रात को पढ़ लो, बस ऐसे पढ़ाई होती है। और उसमें भी एक काम कर सकते हो, एक घंटे मेरे वीडियो देख लो और दो घंटे के लिए प्रैक्टिस कर लो। इस तरीके से मैथ में पढ़ाई की जाती है, समझ रहे हो ना बात। एक घंटे मेरे वीडियो देख के पूरी कॉन्सेप्ट तैयार कर लो और फिर दो घंटे बैठ के लगाओ, घिस घिस के घिस घिस के घिस घिस के पढ़ाई करो, मैथ में बढ़िया तरीके से काम बन जाएगा, मैं गारंटी देता हूं। तो इस तरीके से आपका कितना हो गया, चैप्टर नंबर नौ तक हो गया ढाई ढाई महीने के अंदर। ढाई महीने में हमने बढ़िया तरीके से एनसीईआरटी कवर करते हुए चले, अच्छी तरीके से पूरी एक एक चीज देखी, बढ़िया तरीके से कवर कर लिया। कोर्स आपका है, कोर्स आपको प्लेलिस्ट में पूरी तरीके से मिल जाएगा। बढ़िया तरीके से वीडियो देखो, एक घंटे का वीडियो देखो, दो घंटे की प्रैक्टिस करो डेली के डेली। अब उसमें ये नहीं होना चाहिए कि यार इस इस दिन तीन घंटे की पढ़ाई नहीं की मैंने, ये नहीं होना चाहिए। ये नहीं, सात दिन में सात दिन भी आप सातों के सातों दिन आपको करना है। और संडे आपके लिए बोनस है, संडे तो फाड़ देना भैया, मैं बता रहा हूँ। तीन घंटे का आप डबल कर लो, तीन गए छः, छः घंटे मैथ पढ़नी है, संडे को लगाना है बेहतरीन तरीके से, आपको मोहब्बत हो जाएगी, मैं बता रहा हूँ आपसे। आप वो जो स्टूडेंट कह रहे थे, हर तरीके के स्टूडेंट में बात करूँ, यहाँ पर हर एक स्टूडेंट, चाहे वो कैसा भी स्टूडेंट हो, अगर आपको बिल्कुल नहीं आ रही, नफरत है, तो अभी आपको पढ़ना पड़ेगा। आपसे ठीक ठाक बनती है, आप ये तरीका अपनाएंगे जो मैं बता रहा हूँ आप, वो आप नब्बे प्लस करके जाएंगे। देखो कोर्स आपका है, आपको मंत्रा तैयार है, रेगुलर स्टडी प्लस प्रैक्टिस, आप इस तरीके से करके जाएंगे, आसानी से हो जाएगा। और नब्बे प्लस पंचानवे प्लस फोड़ के आएंगे, कोई बड़ी बात नहीं, आसानी से कर ले जाएंगे। बस मेन बात है आप रेगुलर स्टडी और करते हैं कि नहीं। संडे को बढ़िया फोड़ो, छः घंटे मैथ लगाओ, और ये नहीं इसको तोड़ तोड़ के करो, दो घंटे फिर दो घंटे और फिर दो घंटे, और बीच में हमने संडे है चार घंटे के लिए अदर सब्जेक्ट भी उठा लिए बढ़िया तरीके से, क्योंकि यहाँ छः का पाँच, छः का चार घंटे कर लो, पाँच घंटे कर लो, कोई दिक्कत नहीं, ये आपके ऊपर है, ये आपके ऊपर है, हर तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास चार अदर सब्जेक्ट्स भी हैं, आपको उन पर भी ध्यान देना, बढ़िया तरीके से उनकी भी आपको करना। लेकिन ये वही बात होती है ना कि अगर आपको लगेगा इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो रहा, तो फिर आप ये सोच लो कि भाई नब अस्सी परसेंट काफ़ी है। अगर आपके लिए अस्सी परसेंट काफ़ी है तो आप अस्सी परसेंट आसानी से ला पाओगे, कोई बड़ी बात नहीं होती। आज मैं आपको बता रहा हूँ आज की हकीकत क्या है, इस समय की जो आपकी शिक्षा पद्धति चल रही है ना, उस हिसाब से अस्सी परसेंट लाना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ा मील का पत्थर नहीं होता, अस्सी परसेंट आसानी से आ जाते हैं, समझ लो बात को। अस्सी से आपको पंचानवे परसेंट करने में हाय तौबा लगती है, ये मेन बात है। आप सत्तर से अस्सी आसानी से गेन कर रहे हो, अस्सी से पंचानवे गेन कर पा रहे हो क्यों नहीं, यहाँ पर मेन आती है। और ये आपको पंचानवे परसेंट एक ही चीज ला सकती है, वो है रेगुलर स्टडी बस, और मैथ के लिए जी तोड़ मेहनत करते हुए प्रैक्टिस बस, और कुछ नहीं है मंत्रा। और बहुत बड़ा कोई मंत्रा, कोई जादू टोना नहीं है कि डॉक्टर स्ट्रेंज आएंगे और हाथ घुमाएंगे और काम बन जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये मार्वल की फिल्म नहीं चल रही है, आपको मेहनत करनी है भैया मेरे। तो इस तरीके से आपने बात कर ली, यहाँ तक आ गए हम लोग चैप्टर नंबर नौ तक, और हमने ढाई महीने में ये चैप्टर कवर कर लिए। आप हर दिन तीन घंटे पढ़ते रहें, संडे को आपने छः घंटे मैथ के लिए दिया, छः घंटे किस तरीके दिया, दो दो घंटे बांट के, ठीक है ना, दो दो घंटे बांट के करो, आसानी से चीज़ हो जाएगी। बस इस तरीके से करते जाएंगे। चैप्टर नंबर नौ तक आ गए, बचे कितने, चैप्टर नंबर चार। अब ये चार चैप्टर किस तरीके से करने हैं उस पर बात कर लेते हैं। तो बाकी के बचे चैप्टर्स की भी फटाफट से हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए वेक्टर एल्जेब्रा चैप्टर नंबर दस और ग्यारह एक बहुत ही अच्छा सेक्शन है।
जब आप इन क्वेश्चनों को लगाने जाएंगे ना तो आप महसूस करेंगे हैं तो ये दो चैप्टर, लेकिन पांच चैप्टर का दम रखते हैं। इतनी बड़ी यहाँ पर आपका रहता है पोर्शन, बहुत ज़्यादा करने के लिए है, इसलिए इस दोनों चैप्टर को भी हम लोग एक महीने देने वाले हैं। उसमें भी आप ये कीजिए कि इसको दस दिन दीजिए तैयार करने के लिए और इसमें भी इसको बीस दिन दीजिए तैयार करने के लिए। एक्सरसाइज कम है, एक्सरसाइज कम है, लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ इनमें इनमें आप एक महीने में कैसे तैयारी करें इन दो चैप्टर की। मैं बहुत ज़्यादा गौर कर रहा हूं इन दोनों चैप्टर के लिए। कोर्स आपका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो है, वहां पर जाके आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से। सुनिए, इनको भी आपको एक महीने एक महीने दीजिए और बाकी का बचा चैप्टर नंबर बारह और चैप्टर नंबर तेरह। चैप्टर नंबर बारह तो भैया आपका एक दिन का एक दिन का खेला है, एक दिन का खेला है, पूरी तरीके से चीज़ें हो जाएंगी, कुछ नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर नंबर तेरह में आप दस दिन दीजिए बस बस और कुछ नहीं। चैप्टर नंबर तेरह मैंने इतनी अच्छी तरीके से बताया है ना कि मजा आ जाएगा, गारंटी है, बहुत बढ़िया तरीके से समझाया है। और चैप्टर नंबर तेरह तो यूपी बोर्ड में कुछ कम भी आना है, कुछ कम आना है, तो उस हिसाब से दस दिन तो बहुत ज़्यादा होते हैं, फिर भी आप दस दिन दीजिए। तो मान लो इन दोनों को ही मिला के आपने दस दिन दिया चैप्टर नंबर बारह और तेरह में, तो आप आसानी से दस दिन के अंदर रोज का तीन घंटे पढ़ते हुए आसानी से इनको कर सकते हैं। अभी हम लोग बात कर लेते हैं सबसे डाइवर्सिटी इस चैप्टर आपको सेक्शन में मिलेगी। सबसे डाइवर्सिटी का मतलब यह है कि बहुत ज़्यादा विविधता है, हर एक एक छोटा छोटा टॉपिक दिया है, एक एक छोटे छोटे टॉपिक पे एक एक क्वेश्चन दिए हैं, बात यहाँ पर बन जाती है। तो इसीलिए मैंने इसको आपको एक महीने के लिए दिया। आप एक महीने ये है कुछ नहीं, आप अगर इस सेक्शन को जाएंगे ना तो मात्र दस दिन में ख़त्म हो जाएगा। अब बाकी के जो बचे बीस दिन उनमें आप इस सेक्स इसको करने के लिए प्रैक्टिस कीजिए। भैया वेक्टर अलजेब्रा आसानी से नहीं होगा, चैप्टर नंबर दस आसान है, बढ़िया तरीके से हो जाएगा। चैप्टर नंबर ग्यारह में इतने ज़्यादा पॉइंट हैं, इतने ज़्यादा सेक्शन हैं, इतने ज़्यादा टॉपिक हैं, छोटे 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 छोटे, और उन पर सिर्फ एक एक सवाल एक एक सवाल इस तरीके से दिया। तो मात्र दस दिन में आप ये दोनों चैप्टर आसानी से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया तरीके से हो जाएगा। वीडियो अपलोडेड है, आप आसानी से कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन मैं ये बीस दिन एक्स्ट्रा ले रहा हूँ प्रैक्टिस के लिए। चैप्टर नंबर दस और चैप्टर नंबर ग्यारह, इसको आप एक महीने अच्छी तरीके से तैयार कीजिए, ऐसे नहीं, अच्छी तरीके से मस्त तरीके से तैयार कीजिए। और खासकर इन दोनों ही चैप्टर में प्रैक्टिस बहुत कीजिए, बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। बहुत ज़्यादा फॉर्मूले हैं, उनको बहुत मैंने बहुत प्यार से मोहब्बत से समझाने की कोशिश की है, बढ़िया तरीके से वहां से कीजिए। मात्र एक महीने में आपका ये हो गया और दस दिन में ये हो गया। अब आप जरा हिसाब लगा लो, वहां पर हमने ढाई महीने वहां लिए थे, ठीक है, वहां पर हमने ढाई महीने वहां पर लिए थे, ठीक है ना, और क्या कहते डेढ़ महीने के आसपास यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं, डेढ़ महीने के आसपास यहाँ पर बात कर लेते हैं, तो कितना हो गया, चार महीने हुए कि नहीं, 4 महीने में आपने कक्षा 12 गणित का धुआं धुआं कर दिया, धुआं धुआं। और रिवीजन करने के लिए हमारे पास पूरा पूरा एक महीना है, एक महीना पूरा पूरा एक महीना है हमारे पास रिवीजन करने के लिए भी। और 4 महीने तो मैंने मैक्सिमम बता दिए, इससे भी कम समय लगता है। मैं आपको बता दूं, अगर कोई सही से पढ़ रहा है ना तो 4 में और, और उसमें भी आपको मैथ को सिर्फ 3 घंटे देना है, आपको उसमें भी सिर्फ 3 घंटे देना। अब आप में से काफ़ी स्टूडेंट ये भी सोचते हैं कि सर मुझे स्कूल जाना है, 6 से 7 घंटे का वहाँ करना है, कोचिंग भी मुझे जाना है, 3 घंटे 4 घंटे वहाँ भी देना है, इसके बाद खाना है, सोना है, हर एक चीज़ है, तो कहाँ से टाइम निकलता है? मैं आपको बता दूं, 24 घंटे हर एक स्टूडेंट के पास होते हैं, हर एक व्यक्ति के पास 24 घंटे हैं। 24 घंटों में कौन किस तरीके से पढ़ाई कर रहा है, एक टॉपर बनता है और एक मात्र 60% लाके बस यहीं वहीं घूमता रहता है और कुछ नहीं करता है। अब टॉपर की भी यही खासियत होती है भाई, 90 प्लस लाओ, अपने आप को टॉपर मानो, ठीक है। ये नहीं कि प्रथम स्थान लाना, ये वाली बात नहीं है। आपको टारगेट होना चाहिए 95 प्लस, 90 प्लस, ये वाला टारगेट होना चाहिए। तो आपने अच्छे से देख लिया कि हम एनसीईआरटी को 4 महीने में और 1 महीने में पूरा रिवीजन करके धुआं धुआं कर सकते हैं, मस्त बेहतरीन तरीके से। और कैसे, मात्र 3 घंटे आप रेगुलर पढ़ाई कीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ, 1 घंटे सुबह, देखिए आपको, आपको अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन सुबह की जो पढ़ाई होती है ना वो बेहतरीन वाली होती है, एक अल्टीमेट। आप लोग महसूस कीजिएगा, आप लोग सिर्फ इसको एक हफ्ते करके देखिएगा, सुबह जितना अच्छा आपको पढ़ाई में मन लगेगा ना, जितना अच्छा आपको फील होगा, आत्मा को महसूस होगा, रूह को, उतना और किसी चीज में नहीं होता। सुबह सुबह भी ये नहीं कि सर मैं 4 बजे उठ जाऊं, सर मैं 3 बजे उठ के पढ़ाई करूं, नहीं, मात्र 5 बजे उठ जाइए। वहां 5 बजे से आप 6 बजे तक पढ़ के देखिए ना, इतना इतना सुकून मिलेगा ना जितना आपको किसी भी चीज़ में सुकून नहीं मिलेगा। 5 से 6, और ऐसे नहीं, आंखें खोल के बढ़िया तरीके से मोहब्बत के साथ 1 घंटे पढ़ लोगे ना, आनंद आ जाएगा। वो खुशी जीवन में कभी नहीं मिलेगी जो आप महसूस करेंगे इस टाइम। नीरसता से नहीं पढ़ना है, ये नहीं कि बोरियत से नहीं, मन लगा के, जब मन लगेगा ना किसी भी चीज़ में तो आप मोहब्बत करने लगेंगे। तो 1 घंटे आप सुबह पढ़ रहे हैं और मात्र 2 घंटे आप शाम को दीजिए, 3 घंटे आप मैथ को देना ही देना है आपको। देखिए लगाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो, तो बात बनेगी, वही तो बात है। तो मैथ 3 घंटे तो मांगती ही मांगती है। 3 घंटे से आप अगर आप 95 प्रश्न लाना चाहते हैं तो 3 घंटे आप डेली का दीजिए, डेली मतलब डेली, फिर चाहे वो बुआ के भैया का, चाचा का मुंडन हो, किसी का भी कुछ भी हो, चाहे जैसी भी बड़ी बात हो, कितना भी बड़ा फेस्टिवल आ रहा हो, मैथ को आप 3 घंटे दीजिए, मजा आ जाएगा। हाँ, कुछ फेस्टिवल होते हैं, रक्षाबंधन है, होली है, दीपावली है, वहाँ पर आप थोड़ा सा गैप कर सकते हैं, चीटिंग कर सकते हैं, बात मानते हैं, जायज हो जाता है। दीपावली है भाई, त्यौहार मनाना भी जरूरी है, थोड़ा खुशी अंदर खुशी भी है, कब तक मैथ मैथ करते रहेंगे, लेकिन वहाँ पर भी गैप चल जाता है, लेकिन उसकी भरपाई करेंगे हम आगे जाके भाई, उसकी आगे जाके हम लोग भरपाई कर लेंगे, सिंपल बात है। तो मैथ में फोड़ने का, मैथ में पंचानवे प्लस लाने का यही एकमात्र तरीका है कि रेगुलर स्टडी प्लस प्रैक्टिस, और जिस तरीके का आपका सिलेबस है उस हिसाब से मैंने आपको बता दिया कि अगर आप रेगुलर तौर पे हर दिन तीन घंटे और संडे को पाँच से छः घंटे की मैथ के लिए दे रहे हैं ना, तो आसानी से आप साढ़े तीन महीने में, चार महीने में आसान तरीके से कर ले जाएंगे। और फिर भी आपके पास एक महीने का, डेढ़ महीने का रिवीजन का समय बचेगा बहुत बेहतरीन तरीके से। और उसमें भी रेगुलर तौर पे आप नोट्स बना रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, आपको लगेगा ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा, लेकिन आप आसान तरीके से मैं गारंटी दे सकता हूँ कर सकते हैं। तो मैंने आपको ये ऊपर ऊपर वाली सारी तरीके से बात बता दी कि चैप्टर नंबर एक और दो अगर जिसके पास तीस परसेंट कम करके हुआ तो वो इन दोनों ही चैप्टर को एक दिन में ख़त्म कर सकता है। जैसे यूपी एमपी वाले, इनका कट गया है कुछ सिलेबस चैप्टर नंबर एक और दो के अंतर्गत, तो वो एक दिन में कर सकते हैं आसान तरीके से। और अगर जिनका नहीं कटा है वो पाँच दिन ले सकते हैं। चैप्टर नंबर तीन और चार में पंद्रह से बीस दिन आसान तरीके से आप कर ले जाएंगे, कोई ज़्यादा बहुत बड़ा बड़ा चैप्टर नहीं है, बहुत बड़ी कठिन चीज़ नहीं है, बहुत आसान तरीके से जोड़ घटा नहीं रहते हैं और बहुत कुछ नहीं रहता है इसमें। चैप्टर नंबर पाँच और नौ, पाँच से नौ, चैप्टर नंबर पाँच से नौ जो आपका कैलकुलस वाला कलन वाला पोर्शन है उसमें आप डेढ़ महीने ले रहे हैं आसान तरीके से, बढ़िया तरीके से, अच्छा टाइम, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा स्कोरिंग वाला पोर्शन ये वाला होता है, तो सबसे ज़्यादा समय हम इसमें ही दे रहे हैं। चैप्टर नंबर दस और ग्यारह डाइवर्सिटी है, इसमें बहुत ज़्यादा विविधता है और बहुत सारे क्वेश्चन है अलग अलग टॉपिक पर, तो एक महीने का समय इसमें देते हैं। और चैप्टर नंबर बारह और तेरह, बारह तो एक दिन का काम है, चैप्टर नंबर बारह और तेरह दस दिन के अंदर आप निपटा सकते हैं। और यहीं पर अगर मैं यूपी और एमपी वालों की बात करूँ, जैसे यूपी है, यूपी में कट गया है, तो चैप्टर नंबर तेरह की जो शुरुआत है ना वो छोटे छोटे नन्हे मुन्ने कमजोर कमजोर से आपके दिए हैं। तो अगर मैं बात करूं बारह और तेरह की जो यूपी वाले, तो यूपी वाले तो इनको तीन दिन में निपटा देंगे, तीन दिन में मेरे जाके आप देख तो लो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाला सेक्शन और सब कुछ आप तीन दिन में खत्म कर सकते हैं, मैं गारंटी दे सकता हूं। तो इतना है, देखो ये लगता बहुत है कि हाँ सर आपने ऐसा कह दिया, हम अब मेन बात यह है कि आपके ऊपर है जिम्मेदारी, आप किस तरीके से निपटा रहे हैं, ये वाली बात रहती है। और इसमें चैप्टर नंबर पाँच और नौ में मैंने आपको बताया चैप्टर चैप्टर नंबर आठ है, इसको आप एक दिन में खत्म कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। तो इसमें तो कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो आप एक एक दिन में खत्म कर सकते हैं, जैसे चैप्टर नंबर दो है, ये आसानी से एक दिन में खत्म होने वाला चैप्टर है। चैप्टर नंबर आठ एक दिन में खत्म होने वाला चैप्टर है। चैप्टर नंबर बारह एक दिन में खत्म होने वाला चैप्टर है। बात समझ रहे हैं ना, चैप्टर नंबर दो, आठ और बारह एक एक दिन में, तीन दिन में तीन चैप्टर खत्म हो गए। कितना बड़ा मोटिवेशन मिला आपको, कितना अंदर से उत्साह जागृत हुआ कि यार एक एक दिन में एक एक चैप्टर खत्म कर रहा हूँ, कितनी बड़ी बात है, समझ रहे हैं आप। तो ये वाली बात है, घबराने वाली बात नहीं, अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, रेगुलर स्टडी करेंगे, आप अच्छी तरीके से फोड़ के आएंगे। और इस तरीके से बस हर दिन तीन घंटे आपने सोच रखा है कि हर दिन तीन घंटे मुझे पढ़ना है, और संडे को आपने कह सोच रखा है कि संडे को, संडे जब होगा उसमें मैथ को मुझे पाँच से छः घंटे देना है। और ऐसे नहीं जैसे यहाँ तीन घंटे की बात हुई तो तीन घंटे कैसे कि एक घंटे अलग दिया और फिर दो घंटे ऐसे दिया, इकट्ठे बैठ के पढ़ाई नहीं होती, समझ लो, इकट्ठे बैठ के पढ़ोगे तो पागल हो जाओगे, वो वाली बात रहती है। तो एक घंटे दो घंटे में बांट लिया। जैसे संडे की बात कर ले तो यहाँ पर आपने क्या किया भाई, दो घंटे फिर दो घंटे फिर दो घंटे, और इस बीच में आपने क्या किया कि यहाँ पर आपने गैप दे दिया, मान लो तीन घंटे का यहाँ गैप है, तीन घंटे का यहाँ गैप है, तो एक घंटे यहाँ, एक घंटे से दो घंटे यहाँ पर कुछ पढ़ लिया, एक घंटे से दो घंटे यहाँ पर कुछ पढ़ लिया, इस तरीके से। और जिनको भाई मैथ से मोहब्बत है वो ये कर सकते हैं कि जैसे मुझे मन नहीं लग रहा, जैसे मेरी मेरी अपनी कहानी ले लो, जब मुझे मन नहीं लगता था ना तो मैं मैथ कर लेता था। जब मेरा मन परेशान है, मैं किसी चीज़ से परेशान हो गया हूँ, मन नहीं लग रहा है, अदर दूसरी बातें हो रही हैं, तो मैं मैथ उठा लेता था। वही वाली बात, जिनको मोहब्बत है वो यार जानते हैं कि मैथ एक आस्की है, एक नशे की तरह है। वो निगेटिव वाला नशा नहीं, पॉजिटिव वाला नशा, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो इस तरीके से पढ़िए, ऑल द बेस्ट है। बढ़िया तरीके से मैंने आपको बता दिया है। बस आप एन सी ई आर टी को अगर फोकस कर रहे हैं तो एन सी ई आर टी को पकड़ के चलिए। प्लस एक काम और कीजिए कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वाले वीडियो आप करते जाइए बढ़िया तरीके से। अगर इस वीडियो में मात्र 100 कमेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ, 100 कमेंट्स आते हैं और मुझसे ये कहा जाता है कि सर अनसॉल्व भी लाइए, अगर जिस दिन इसमें इस वीडियो पर 100 से ज़्यादा कमेंट्स आ गए मेरे पास, 100 से ज़्यादा नहीं, 100 से ज़्यादा कमेंट्स आ गए, उस दिन मैं अनसॉल्व कराना शुरू कर दूंगा, चाहे जैसी भी बात हो। बस 100 कमेंट्स चाहिए, 100 कमेंट्स आ गए, अनसोल्ड कराना शुरू कर दूंगा। बस 500 लाइक कर दीजिए, 500 लाइक थोड़ा थोड़ा सा तो यार मुझे भी लगता कि हाँ यार थोड़ा सा तो लालच जरूरी है, तो 500 लाइक कर दीजिए, 100-200 कमेंट्स हो जाएं, बस मज़ा आ जाएगा। 100 कमेंट्स तो करा दीजिए। जिस दिन 100 कमेंट्स, मैं गारंटी देता हूँ, जिस दिन इस वीडियो पे 100 कमेंट्स हो गए, मैं अनसोल्ड लाना शुरू कर दूंगा, मज़ा आ जाएगा। तो जैसा मैंने आपको बताया है कि मैथ में टॉप करने का, 100 में 100 नंबर लाने का, पंचानवे प्लस लाने का एक ही मंत्रा है, वो है रेगुलर स्टडी और प्रैक्टिस। भाई प्रैक्टिस से बड़ा मंत्रा मैथ के लिए कुछ नहीं है। अगर प्रैक्टिस करते हो, बार बार लगाते हो, चीज़ें करते हो, रिवीजन करते हो, आसान तरीके से हो जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी। और मैंने आपको बता रखा है कि करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, जड़मत महामूर्ख भी विद्वान बन जाएगा, बस करते रहो अभ्यास। रसरी आपत जात ते शिल्प परत निशान। जैसे आपको अपने घर से स्कूल के रास्ते में पढ़ने वाले ब्रेकर, गड्ढे, खड्डे सब याद हो जाते हैं ना, अभ्यास करते करते आपको ये भी तरीका अच्छी तरीके से आ जाएगा। मैथ से आप मोहब्बत करने लगोगे, आशिकी करने लगोगे, प्रेम हो जाएगा, आप दीवाने हो जाओगे मैथ के, मैं गारंटी देता हूँ। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। कोर्स आपका कंप्लीट है, कोर्स आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से देखिए। मेरे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के जो वीडियो हैं उनको देखिए और बढ़िया तरीके से तैयारी करते जाइए, गारंटी है आप कहेंगे कि सर मज़ा आ गया, नहीं तो मुझे बता दीजिएगा, अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं ये तो नहीं कहूँगा मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा, नहीं, क्योंकि मैं यूट्यूब तो नहीं छोड़ने वाला। मैं अपना काम, मुझे पता है मैं क्या काम कर रहा हूँ, मुझे अच्छी तरीके से पता है। मेन बात है अब आप कैसा काम कर रहे हैं, आपको अपना काम देखना है, आपको अपनी तैयारी करनी है और आपको करके दिखाना है, फोड़ के दिखाना है। मेन बात ये होती है।
और इसी के साथ पढ़ते रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए, इसी तरीके से मेहनत करते रहिए। मेन बात ये होती है, जैसे मैं आपको कह रहा था कई बार कि मेन बात है प्रैक्टिस की, प्रैक्टिस मेक परफेक्ट है भैया मेरे। आप आगे बढ़ते रहेंगे, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।